नमस्ते मित्रो मैं बल्राम किशान आज हूँ अंजड बड़वानी जिले में मध्यपरदेश में अंजड तहसील है एक यहां पर मेरे मित्र है डॉक्टर यादव आप महारेवा आयुरुवेदिक पंचे कर्म एमाम पाइल से स्पेसलिस्ट है यह पंचे कर्म करते हैं और मैं आपको मिलवाता हूं मेरे ब्रदर से नमस्ते सर्थ पहले में रवी भाई का इंट्रोड़क्शन लूंगा माफी चाहूंगा ब्रदर आपका नाम और परिचे क्या हो रहा था आप डाक्टर साहब के पास किस लिए आयो अभी क्या हुआ आपको अभी तो यहां जादू जैसा रहा था कल से परसों से बेड रेश्ट था पूरा और कल तो भेंकर हालत खराती उटने बैठने की चलने की स्ततिनी वर्मिए क्यों हालत कराती क्या हो रहा रहा हुआ कोन सी जगह पर दिखाओ रात लगा के खड़े हो जोब अरे गजर इतने इस्टेल पे खड़ा हो जैसे बाइब कहां पर दर्द था यहां पर जैंट में तरद था इसको मित्रों निमाडी में चैड़ा जाना बोलते हैं है ना कुछ उटाने में बजन खीचने में या किसी में हो गया होगा पूरी कमर मतलों हील भी नहीं पा रहत हैं पूरी नहीं हो रहा था बैंगर पहले मैंने मरीच का परीचे कराया कि प्रॉब्लम क्या थी मित्रों आप रवी जैट है मेरे मामा जी के लड़के हैं और मैं फैत रखता हूं पंच कर्म के इलाज पर मेरी फैमेली पूरा पंच कर्म का इलाज लेती है और दीन भर से मेरे पास पचास फोन आया होंगे रव अब भी फोन आया था तो कल मैंने डाक्टर साहब को फोन किया और इनसे कुछ टिप्स मंगी कि अभी क्या गुरू तुरंत तो दो ट्रीक बताई जो हमने घर पर फालो किया उसका फोटो है क्या बजन पेर पर रखना और कमर को खीचना घर पर ही रहे कुछ किया नहीं और ऐसे करके पेरों पर पांच-पांच किलो का बजन लटकाया और यहां पर गुटनों के पास रोलर रखा और सामने पेरों में पांच-पांच किलो बजन लटकाया जो हड़ी है और नीचे का कूला है उसमें खिचाव चाहिए था यह प्रोग्रामिंग किया यह प्रोग्राम जब दबई घोली नहीं कुछ प्रोग्राम नहीं केवल एक एक सरसाइज करीए एक मिनिट में तो इसा दर्द गायो कमर्ठी अभी मेरे मेरे मित्र सखा का आप से परीचे करवाता हूं मेरे मित्र हैं मिष्टर डॉक्टर र्यादर साब सर में ज्यादर नहीं बोलूँगा आप से आपका पूरी परीचे चाहिए मेरे नाम डॉक्तर विनो द्यादम कर आप ऑर मेरे मेरे अच्छे मित्र और बड़े भाई हैं तो इनके भाई को कमर दर्द हुआ तक अले इनका कॉल आया इस बीमारी को बोलते क्या है साइंटिफिक नाम के कि नाम यह कि इनोंने बजन उठाया था तो कमर के जो मन के रहते हैं अच्छा जो रीड के हड़ी के मन के रहते हैं वो कहीं न कहीं जादा बजन एक दौन से उठाने में कहीं अपनी जगे थोड़ी सी छोड़ देते सामाज नियवाताने बोले तो दिस्लोकेट हो गए थे तो उसको थोड़ा सा जगह पर बिठाया एक्सराइज करवाके तो जगह पर अपनी बेड जाता है तो वो दर्द पूरा राया को जाता है मेरे मित्र को भी एक कुछ समय पहले हुआ था में महाराष्टर में था जब उनको देखा था एलोपेथिक में हम जाते हैं तो वो डॉक्टर सबसे पहले एक्सरा करवाते हैं फिर कुछ इंजेक्शन लगाएंगे कुछ मलम मसने के लिए देंगे और उसके बाद टेबलेट तो ये दोनों लाहिने एलोपेथिक और आपकी लाहिन में मतलब हम कन्फूजन है पबली की एक्सरा कराएं या क्या करें मतलब यह क्यों इतना दूंद है वो भी एक्सरे सीधे नहीं करवाते हैं तोड़े क्लिनिकली क्या है अग्या ज़र नहीं सबज में आता है तो अफ् सब्दों पर कि बलराम इसको बेड रेस्ट कराओ और पेरों में पाच-पाच किलो टांग के रखो एक दिन बाद मुलाकात करेंगे तो मैंने दिवाग निलडाया आपकी हंड्रेड बातों पर विस्वास करके इसको बोल लिया लेकिन घर से जैसा प्रेशर था मुझे बार-बार एक्चलिए डॉक्टरी काम में मेरी मदल लेते ही फेमिली की बलराम जिदर ले जाएगा तो इनका ये था कि इतना दर्द हो रहा है घर वाले परेशान है और बलराम दिखाने नहीं ले जा रहा है खल का दिन और आज का दिन और ये 5 मिनिट तο ये जादू जैसा प्रोग्राम एलो पेथिक में क्यों संभव नहीं है पंच कर्म में ही क्यों संभव है तो पांच मिनट में बंद हो सकता है, जितनी जल्दी आई उतनी जल्दी जा सकती है, अगर दीमे दीमे आई तो दीमे दीमे जाईगी मुझे आप में कहीं न कहीं बलराम दिखता है, आप निशुल के सीविर भी लगाते हो, और नर्मदा घाटी से मेगा दीदी के इवेंट्स आयोजन में जुड़े होए हो, आपको मैं काफी समय से समझ भी रहा हूँ, तो मैं ये चाहता हूँ कि जो मेरे चैनल को रीड कर रहे हैं या मुझसे जो फार्मर जुड़े हैं, अगर वो आपसे कुछ सला लेना चाहे, तो आपकी किस-किस विशाय में इस्पेशलिस्टा है, विशेसग्यता है, तोड़ा बताईए, जिसमें भी चाहे, उसमें, जो भी विमारी हो, कभी भी कोई भी हगा ले सकता है, जैसे अगर बढ़ियां आती है, और विमारी की बात करें तो नाम, किसी भी विमारी का कोई भी नाम से उसको पहिचानना अलग है, और आपकी तकलीब क्या है, लक्षन क्या है, उसके आधार पर ठीक में इसे मेरे मित्र पूरे हिंदुस्तान में है, ये आज वीडियो बाइट ज अगर बढ़ियो नामबर एक ही है, जी यहां का, वो नमबर आप बताएगे, ट्रिपल नाइन थी सिक्स, सेवन थी डबल वन, वाट्साब, इसी पर है, दूसरा नमबर ही नहीं है, तेंक यू सर, कुछ फार्मर फोन करेंगे, अगर आना चाहे आपके क्लिनिक पर तो, सातो को दिन आप उपलब दर रहते हैं, कभी भी, किती भी वक्त आ सकते हैं, कहीं भी, नाइट को छोड़कर, हम ही आगए है, अभी नाइट है, मीत्रो बाहर लाइट चालू है, नाइट है, अभी समय 8 बजने को हो रहा है, बहुत बहुत धन्यवाद नक्साब, और, मेरी एक ग जुड़ता हूँ, और, आप जैसे मित्रो बहुत कम है मेरे साथ में, लेकिन जिन के साथ जुड़ता हूँ, हंड्रेट जुड़ता हूँ, आपने जैसे बोला, बेड रेष्ट दो, एक दिन बात-बात करेंगे, तो, मेरे इनका फोन उठाना बन कर दिया, बहुत नाराज ह जैसे बोला होगा, जो उसकी पूरी रेष्ट भी थी, थेंकु सर, एक दम, बहुत बहुत धन्यवाद, मित्रो आप, बहुत ही, सब्दनी है मेरे पास, जिन मित्रों को, जो भी गड़बडी है, पंचकर्मा, और आयूरुवेट्स हैं, उन्हें ठीक होना है, मेरे अच्छे में भी डाल दूँगा इनका नंबर, और आपको जो भी महिला हो या पुरूस हो, जो भी सारी रिक तकलीब हो, आप डाक्टर साब से समात कर सकते हैं, अगर फोन नहीं उठ रहा है, तो मेसेज डाल दीजिए, ताकि बाद में ये समय दे देंगे कि कब बात करना है, थेंक कि बात कर दो?